प्रणाम। चैतन्य चैतन्य चैतन्य। आप भला तो जग भला, दृष्टि बदल जाए तो सृष्टि बदल जाए। मगर ये होगा कैसे? एक ही उपाय है, आध्यात्मिकता से पहले मानवता। सवाल यह है कि इस पृथ्वी पर कौन सी भूमि पवित्र है और कौन सी भूमि अपवित्र। हम कहते हैं कि भारत की भूमि पवित्र भूमि है, मगर 1947 से पहले जो भारत की भूमि पवित्र भूमि थी, वही भूमि पाकिस्तान होते ही अपवित्र हो गई, वही भूमि बांग्लादेश होते ही अपवित्र हो गई। भूमि तो वही है ना, भूमि नहीं बदली, मगर मनुष्य के अहंकार के कारण एक रात में पवित्र भूमि अपवित्र भूमि हो जाती है। जरा विचार करो, कोई भावलिंगी मुनिराज निज आत्मा के ध्यान में लीन है, पवित्र भूमि पर निज आत्मा के ध्यान में लीन है, और किसी परदेशी ने आक्रमण किया और इस पवित्र भूमि को अपने कब्जे में कर लिया, वह भूमि परदेश में चली गई। मुनिराज को तो पता भी नहीं कि अपने देश में से वे परदेश में चले गए, भारत देश अब परदेश हो गया। मुनिराज तो उसी भूमि पर बैठे हैं ना, उन्हें तो विकल्प भी नहीं है। मनुष्य का अहंकार है, ये भूमि मेरी, ये भूमि तेरी। बस इस अहंकार से छूटने का नाम ही तो धर्म है। एक जमाने में बर्मा, चीन, नेपाल, यहां तक कि थाईलैंड, मलेशिया, सिंगापुर, इंडोनेशिया, ये सभी देश भारत था, भारत देश था, भारत इतना विराट देश था। मगर जैसे ही ये बंटवारा होता गया कि वे भूमि अपवित्र हो गई। भारत देश पवित्र है, भारत के अलावा सभी देश अपवित्र है। अभी कश्मीर दुनिया का स्वर्ग है, मगर जैसे ही वह पाकिस्तान में चला जाए कि दुनिया का नरक हो जाएगा। ऐसा क्यों होता है? सिर्फ अहंकार की वजह से। भूमि में कुछ भी नहीं है, भूमि पवित्र भी नहीं है, भूमि अपवित्र भी नहीं है। हम कैसे हैं यह महत्वपूर्ण है। अभी अभी पोलैंड से एक किताब छपी है, उस किताब में यह लिखा है कि पोलैंड से पवित्र भूमि और कोई नहीं है। लेखक ने उस किताब को सारी पृथ्वी पर भिजवाया और सभी के अभिप्राय पूछे कि आपकी दृष्टि में पोलैंड के बारे में क्या विचार है। और सभी जगह से खत आए, जिन जिन देशों से खत आए सभी ने कहा दुनिया का सर्वश्रेष्ठ देश हमारा है। एक भी देश से ऐसा खत नहीं आया कि तुम्हारा देश अच्छा है। अहंकार के कारण, मैं पने के कारण ये भूमि पवित्र है या अपवित्र है, ऐसा विभाजन न हो। इसलिए कहता हूँ, आध्यात्मिकता से पहले मानवता। कोई भी भूमि पवित्र और अपवित्र कैसे होगी? पवित्र भूमि किसी को धार्मिक बनाती है, अपवित्र भूमि किसी को अधार्मिक बनाती है। भूमि अपवित्र, यदि भूमि अपवित्र है तो जरा विचार करो। रामायण का युद्ध जो हुआ था राम और रावण के बीच, ये पवित्र भूमि पर ही तो हुआ था। पवित्र भूमि उस युद्ध को नहीं रोक सकी। महाभारत का युद्ध हुआ, ये पवित्र भूमि पर ही तो हुआ था। पवित्र भूमि की तो बात दूर, महाभारत का युद्ध पवित्र भूमि पर हुआ और भूमि के कारण ही हुआ, जमीन के कारण हुआ। पांडवों को भी जमीन चाहिए थी और कौरवों को भी जमीन चाहिए थी। ये भूमि उस युद्ध को युद्ध करने से न रोक पाई। भूमि कुछ भी नहीं करती, भूमि क्या करेगी? आज ये भारत तो कल कौन सा देश होगा हम नहीं जानते। इसका प्रमाण ये है कि आज पाकिस्तान, बांग्लादेश आदि ये समस्त देश भारत के मूल देश में से बाहर हो गए। मैंने इस पृथ्वी के एक सौ अट्ठावन देशों में धर्म पर्यटन किया। परम कृपालु देव श्रीमद राजचंद्र जी की अनमोल रचना आत्मसिद्धि शास्त्र को इस पृथ्वी के एक सौ अट्ठावन देशों में पहुँचाने का मुझे भाव आया और ये सफल स्थापना हुई। मगर एक सौ अट्ठावन देशों की यात्रा के दौरान मैंने दो देशों के बीच में कहीं दीवार नहीं देखी। दीवार एक ही थी, मेरा देश और तेरा देश। जैसे इस शरीर में अभी अपनापन है और अज्ञानी यदि इस शरीर में से बाहर निकलकर किसी दूसरे शरीर में जाए, वहाँ पर मोह हो जाएगा। ऐसे ही जिसको इस देश में मोह है, यहाँ से मर करके परदेश में पैदा हो, उस देश में मोह हो जाएगा, क्योंकि उसका संबंध भूमि के साथ में नहीं है। मैं जहाँ पैदा हुआ वही सर्वश्रेष्ठ है। इस पृथ्वी को एक मानवता की जरूरत है। मानवता, आध्यात्मिकता से पहले मानवता, ह्यूमैनिटी बिफोर स्पिरिचुअलिटी। भूमि कुछ भी नहीं करती, जगह कुछ भी नहीं करती। सिद्ध शिला पर सिद्ध परमात्मा अनंत अव्याबाध आनंद को भोगते हैं और सिद्ध शिला पर निगोदिया जीव अनंत दुख को भोगते हैं। नरक में श्रेणिक राजा आत्मा के आनंद को भोगते हैं और स्वर्ग में मिथ्या दृष्टि अनंत दुख को भोगता है।
आकाश के प्रदेश किसी को सुखी या दुखी कैसे करेंगे? सिर्फ हम बदल जाए, ये भेद से मुक्त हो जाए, इसमें हित अपना है, इसमें हित स्वयं का है। कहते हैं ना, अमेरिका भौतिकवादी देश है, अमेरिका बहुत भौतिकवादी है। Google, Facebook, YouTube, Messenger, Instagram, Zoom, Apple, यहां तक कि माइक्रोसॉफ्ट के सॉफ्टवेयर, ऑफिस हो, पावर पॉइंट हो, एक्सेल हो, ये सब सॉफ्टवेयर अमेरिका का ही यूज करते हैं। मगर वहां के लोग भौतिकवादी है, पापी है। मैं ये विचार नहीं करता, मैं उन्हें पापी कहकर के अपना संसार परिभ्रमण क्यों बढ़ाऊं, उन विकल्पों की जाल में भी क्यों फंसूं। प्रत्येक आत्मा परमात्मा है। जब हम कहते हैं कि पापी भी परमात्मा है, जिंदगी बहुत अल्प है, छोटा सा जीवन है, उस जीवन में अनादि अनंत चैतन्य परमात्मा को भूलकर अभी आंख यहां से बंद हुई और कहां चले गए पता नहीं। भूमि के मोह में, भूमि के राग में तन्मय न हो। जिस भूमि को हम पवित्र भूमि कहते हैं, भारत की भूमि पर गजपंथा में, नासिक में मैंने खुले आम रास्ते पर जैसे मुर्गे को कटते हुए देखा है, बकरे को कटते हुए देखा है। पवित्र भूमि पर भी ऐसे पाप होते हैं, अपवित्र भूमि पर भी होते हैं। भूमि को दोष मत दो, भूमि पर आरोप मत लगाओ। यदि जीव पलट जाए तो भूमि दृष्टि में ही नहीं आती। शक्कर भारत में रहे या अमेरिका में रहे, शक्कर का स्वभाव मीठा है। क्षणिक का बोध हो, मृत्यु कब होगी और किस भूमि पर जन्म होगा पता नहीं। इसलिए एक ही कि आंख बंद होने से पहले दृष्टि खुल जाए, क्योंकि पृथ्वी की यात्रा के दौरान एक सौ अट्ठावन देशों में मैंने अमेरिका और कनाडा से जो चांद और सूरज देखे, वे ही चांद और सूरज मैंने अफ्रीका से देखे। यदि चांद और सूरज में परिवर्तन न दिखाई दिया तो फिर अमेरिका और अफ्रीका के लोगों में, उन आत्माओं में परमात्मा दृष्टि क्यों नहीं आती? इन भेदों में से मुक्त होकर के, इन जंजाल से मुक्त होकर के प्रत्येक आत्मा को परमात्मा दृष्टि से देखना। तीर्थों की भूमि, भारत की भूमि पवित्र भूमि है, मगर तीर्थों की भूमि पर भी पवित्रता होती तो वहां पर इतनी हिंसा क्यों होती? जीव जंतु पैदा होते हैं वहीं पर ही मर जाते हैं। भूमि के कारण भूमि की महिमा नहीं है। यदि तुम्हें अहोभाव है तो भूमि की महिमा है, तुम्हें वितरागी परमात्मा के प्रति अहोभाव है तो फिर उस भूमि की महिमा है, वरना उस भूमि पर भी पाप कहाँ नहीं होते।
डोली लेकर के जाने वाले शक्ति बढ़ाने के लिए उस भूमि पर क्या क्या खाते हैं, ये मुझे बोलने की जरूरत नहीं है। यदि वो भूमि उस पाप को रोक पाती, भूमि कुछ भी नहीं करती। जिस भूमि पर मेरी दृष्टि पलट जाए वह भूमि तीर्थ हो जाती है। इसलिए कहा ने, जिस भूमि पर ज्ञानी विचरण करते हैं वह भूमि तीर्थ हो जाती है। कुरुक्षेत्र हो तो वह भी सिद्ध क्षेत्र हो जाता है। मैं मृत्यु से पहले आप परमात्माओं से यही कहना चाहता हूं कि स्वरूप की ओर दृष्टि करे, भूमि की ओर नहीं, पृथ्वी की ओर नहीं। पृथ्वी की ओर दृष्टि अनादिकाल से की है और पृथ्वी की ओर हमारी दृष्टि न जाए। एकमात्र चैतन्य परमात्मा, चैतन्य परमात्मा, चैतन्य परमात्मा। ये सुना है ना, देश को आजाद करने के लिए जैसे गांधी जी परदेश छोड़कर के स्वदेश आए थे, ऐसे ही परद्रव्य और परभावों से न्यारे निज चैतन्य परमात्मा को कर्मों के बंधन से मुक्त करने के लिए अपने स्वरूप में आना यही एकमात्र उपाय है। देह की पृथ्वी से दृष्टि हटा करके चैतन्य परमात्मा पर दृष्टि आए। चैतन्य परमात्मा पर दृष्टि आए तो तीन लोक के किसी भी प्रदेश पर जीव रहे संभाव से रह सकता है। ये भारत की भूमि पवित्र भूमि है, तीर्थंकरों की भूमि है, ज्ञानियों की भूमि है, उस बात से मुझे कोई विरोध नहीं है, मगर इस भूमि की ओर दृष्टि कब तक करते रहेंगे? सिर्फ इतना, हे चैतन्य परमात्मा, निज चैतन्य स्वरूप के आश्रय से ये अच्छी और ये बुरी ऐसे भेद से मुक्त होकर चैतन्य स्वरूप में स्थिर हो, क्योंकि क्या पता यह भूमि भी आज पवित्र है, कल क्या हो जाएगी। भूमि पवित्र और अपवित्र नहीं होती, दृष्टि यदि पलट जाए तो भूमि चैतन्य परमात्मा से न्यारी दिखाई देती है और प्रत्येक आत्मा परमात्मा दिखाई देता है। आप समस्त परमात्माओं को मेरे हृदय के अंतःकरण से प्रणाम करता हूं, मेरे प्रणाम स्वीकार करें।